जय हिंद दोस्तों, मैं सुनील रोशन स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel physical education arena में। दोस्तों आज की रिवीजन क्लास में बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली, क्योंकि इसमें हम EMRS TGT का जो पेपर हो रहा है ना फिजिकल एजुकेशन का, और उसके अंदर जो आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी 220 का है, 2020 का खेलो इंडिया यूथ गेम्स हो गया, fit India movement, experiential activity based जो पेडागॉजी है, टीचिंग एप्टीट्यूड और नॉलेज ऑफ आईसीटी, और साथ में आपका Khelo India Universities गेम, ठीक है, इनके क्वेश्चंस मैं आपको कराने वाला हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाले हैं कल के एग्ज़ाम के लिए दोस्तों, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छी रिवीजन क्लास होने वाली है आपकी, क्योंकि अभी तक तो आपकी सारी तैयारियां पूरी हो गई हुई हैं, तो ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी मदद कर सकते हैं आपके पेपर को बेहतर बनाने के लिए, ठीक है, ताकि आपका रिजल्ट बेहतरीन आ सके। तो फटाफट से सेशन को शेयर कर दें और साथ ही जो भी दोस्त इस चैनल पर नए हैं ना, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, ठीक है, और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं हम क्वेश्चन सीरीज़। तो जिसमें हमारा पहला जो सेट होगा दोस्तों वो होगा आपका न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020, ठीक है, एनईपी 2020 से संबंधित क्वेश्चन आपके सामने आ रहे हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है according to NEP 2020 what is the primary focus of the funda foundational stage, ठीक है। 2020 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार नींव चरण का मुख्य फोकस क्या है दोस्तों, ठीक है, साक्षरता का और संख्यात्मकता का या समग्र विकास का, विषय विशिष्ट मान का या फिर प्रारंभिक विशेषता का। तो क्वेश्चन नंबर वन का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका option B is the correct answer, that is समग्र विकास, ठीक है। होलिस्टिक डेवलपमेंट जो था वो आपका 2020 की राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार नींव चरण का मुख्य फोकस इनका समग्र विकास पर था, होलिस्टिक डेवलपमेंट पर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है दोस्तों कि which concept introduced in NEP 2020 emphasizes play-based learning in the foundational stage? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में किस अवधारणा ने नींव के चरण में खेल आधारित शिक्षा पर जोर दिया है? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। तो इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is option C, experiential learning, ठीक है। अनुभवा अनुभवात्मक सीखना ही क्या है, 2020 की जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी थी उसकी अवधारणा ने नींव के चरण में खेल आधारित शिक्षा पर जो जोर दिया है वो है अनुभवात्मक लर्निंग, यानी कि एक्सपीरियंटल लर्निंग की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे कह रहा है दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्रस्तुत फाइव सी फ्रेमवर्क नींव सीखने के लिए किन पांच प्रमुख दक्षताओं के लिए खड़ा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। The five C's framework introduce in new education policy 2020 stands for which five core competencies for foundational learning. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका जो सही जवाब होगा वो होगा option A is the correct answer, आलोचनात्मक सोच, सहयोग, रचनात्मकता और चरित्र और संचार। ठीक है, critical thinking, collaboration, creativity, character, communication. Okay, option A is the correct answer यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है दोस्तों, स्कूली शिक्षा के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा प्रस्तावित पाँच तीन तीन चार ढांचा क्या है? What is the new five three three four structure proposed by N E P twenty twenty for school education? तो फाइव थ्री थ्री फोर का जो ढांचा है दोस्तों, उसका जो स्ट्रक्चर है वो किस क्या प्रपोज करता है? तो वो करता है दोस्तों आपका option B is the correct answer, प्रारंभिक बचपन देखभाल और शिक्षा तीन वर्ष, ठीक है, नींव पाँच वर्ष, प्रारंभिक वर तीन वर्ष, माध्यमिक के लिए चार वर्ष। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। Early childhood care education for three years, foundational five years, preparatory three years और secondary four years. Okay, important question है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे कह रहा है, किस विषय को अब ग्रेड सिक्स से एक अलग वैकल्पिक के रूप में प्रस्तुत करने के बजाय पाठ्यक्रम में एकीकृत किया गया है? Which subject is now integrated to curriculum for grade six onwards instead of being offered as a separate elective? तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव का, that is option C is the correct answer, art and music. ठीक है, कला और संगीत जो विषय है जिसको अब ग्रेड छः से अलग वैकल्पिक के रूप में प्रस्तुत करने के बजाय इसको पाठ्यक्रम में शामिल कर लिया गया। ठीक है, एक ये आपका मेन सब्जेक्ट के अंदर आ, शामिल कर दिया गया आर्ट एंड म्यूजिक, कला और संगीत। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कह रहा है दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस आयु वर्ग में कोडिंग शुरू करने पर जोर देती है? New education policy twenty twenty emphasise introducing coding at what age group? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका option C is the correct answer, नौ से बारह वर्ष। ठीक है, नौ से बारह वर्ष के एज ग्रुप में क्या है कि इसमें कोडिंग शुरू करने पर जोर दिया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है, शिक्षण प्रक्रिया के दौरान छात्र की प्रगति को मापने पर कौन सा मूल्यांकन दृष्टिकोण केंद्रित है? Which assessment approach focuses on measuring the students progress through the learning process? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी, रचनात्मक मूल्यांकन, यानी कि स्यूमेटिव असेसमेंट या समेटिव असेसमेंट। समेटिव असेसमेंट के दौरान छात्र की प्रगति को मापने पर ये आपका क्या करता है, मूल्यांकन का दृष्टिकोण केंद्रित होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है आपका, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ग्रेड 10 और ग्रेड 12 के अंत में बोर्ड परीक्षाओं को किस प्रकार मूल्यांकन के साथ बदलने का प्रस्ताव करती है? New education policy proposes replacing board exams with what type of assessment at the end of grade 10 and 12। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों, that is option A is the correct answer, school based assessment, ठीक है, स्कूल आधारित मूल्यांकन का प्रस्ताव करती है दोस्तों, ठीक है, option A is the correct answer. Now question number nine is important question है दोस्तों, नौवां, परख किस उद्देश्य के लिए प्रस्तावित राष्ट्रीय मूल्यांकन केंद्र है? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Parakh is the proposed national assessment centre for what purpose? तो परख जो था वो किस उद्देश्य के लिए प्रस्तावित किया गया? तो वो प्रस्तावित किया गया दोस्तों छात्र मूल्यांकन के लिए, ठीक है, स्टूडेंट असेसमेंट के लिए। Okay, option C is the correct answer. Now question number ten आपके सामने है दोस्तों, what is the target gross enrolment ratio, यानी कि जी ई आर जो था for higher education set by N E P two thousand twenty by two thousand thirty five, ठीक है। What is the gross enrolment ratio, जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो था आपका हायर एजुकेशन में न्यू एजुकेशन पॉलिसी का 2035 तक में क्या टारगेट सेट किया गया, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास या फिर साठ। तो ये टारगेट सेट किया गया दोस्तों आपका कितना, एक सेकेंड, थर्टी, ओके। तो ये जो ग्रॉस रेशियो एनरोलमेंट का था दोस्तों, ये लगभग सिक्सटी परसेंट टारगेट किया गया है मेरे अकॉर्डिंग, जो मैंने पढ़ा है, बट इसमें थोड़ा कन्फ्यूज़न है, बट आप एक बार इसको ज़रूर क्रॉस चेक कर लेना कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग ऑप्शन डी होना चाहिए। Now next question is question number eleven आपके सामने है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में व्यावसायिक शिक्षा के लिए कौन सी अवधारणा का उपयोग किया गया है, है ना। कौशल विकास के लिए जीवन, कैरियर और प्रौद्योगिकी शिक्षा, कार्य आधारित सीखना या फिर औद्योग उद्योग अकादमिक साझेदारी। 2020 में जो व्यावसायिक शिक्षा के लिए कौन सी अवधारणा का उपयोग किया गया दोस्तों यहाँ पर, तो ये किया गया कौशल विकास के लिए जीवन, ठीक है, कौशल विकास के लिए जीवन, उद्योग अकादमी साझेदारी, व्यावसायिक शिक्षा के लिए, हम्म, ठीक है, option A is the correct answer. Question number twelve की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे कह रहा है दोस्तों, ट्वेल्व क्वेश्चन क्या कह रहा है, which type of higher education institution is allowed to offer online degrees under under N E P two thousand twenty twenty, ठीक है। तो वो कौन से प्रकार का हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है जो ऑनलाइन डिग्रीज के लिए ऑफर कर सकता है 2020 की न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत? तो इसका autonomous colleges, deemed universities, central university या फिर ऑल ऑफ the above. तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का जो करेक्ट आंसर होगा that is option D is the correct answer. ये तीनों के तीनों ही कर सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने, तेरहवां क्वेश्चन कह रहा है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 proposes a four year integrated B Ed degree as a minimum qualification for teaching by which year. B Ed degree एक मिनिमम क्वालिफिकेशन टीचिंग के लिए रख दी गई है, कितने साल तक, मतलब कौन से वर्ष तक में ये मिनिमम क्वालिफिकेशन रहेगी, ठीक है। तो क्या होगा इसका सही आंसर, दो हज़ार, सॉरी, उन्नीस, तेरहवें क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, that is option B is the correct answer, 2030 तक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वो इंग्लिश में था, हिंदी में दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पे मत जाइए, क्वेश्चन पे फोकस करिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार छात्र ग्रेड सिक्स से परे अध्ययन के लिए कितनी भारतीय भाषाओं का चयन कर सकते हैं दोस्तों, एक, दो, तीन या फिर असीमित। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा दोस्तों, इसका जो सही आंसर होगा that is option C, त्रिकोणीय होता है या त्रिशंकु भी बोल सकते हैं, ठीक है। हिंदी, इंग्लिश और जो उनकी रीजनल लैंग्वेज होगी उसको वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपके सामने, which which professional standard setting body will be responsible for establishing teaching standards under NEP 2020। वो कौन सी सेटिंग बॉडी है जो रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है, टीचिंग स्टैंडर्ड को स्टैब्लिश करने के लिए न्यू एजुकेशन पॉलिसी में। तो इसके तहत आपके सामने ऑप्शंस हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, वो होगा आपका option D is the correct answer, that is professional standard setting body, PSSB, ठीक है, PSSB। Next question number again Hindi में आपका, कौन सी भारतीय भाषा लिपि को स्थिरता और सीखने में आसानी के लिए विभिन्न भाषाओं में उपयोग के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 द्वारा बढ़ावा दिया जाता है? देवनागरी, तमिल, कन्नड़, किसको? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा कोई विशिष्ट लिपि नहीं होती इसकी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है आपके सामने, पर्यावरणीय स्थिरता शिक्षा को नए पाँच तीन तीन चार पाठ्यक्रम संरचना में किस विषय क्षेत्र में एकीकृत किया गया है? विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भूगोल या सभी के ऊपर <clears throat> या ऊपर के सभी, या सारे ऑप्शन सही होंगे इसके। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन का सही आंसर क्या होगा दोस्तों, that is option D is the correct answer, all of the above, ठीक है। आपका विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भूगोल, इन तीनों को ही एकीकृत किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्या कह रहा है आपसे, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 एम्फेसाइज मदर टंग और home language instruction up to which grade, ठीक है। जो 2020 की न्यू एजुकेशन पॉलिसी है आपकी मदर टंग और होम लैंग्वेज जो आपकी रीजनल लैंग्वेज है, ठीक है, जो आप घर में यूज़ करते हो, तो उसको किस ग्रेड तक के लिए अपग्रेड किया कि आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा दोस्तों, that is option B is the correct answer, grade five, ठीक है, ग्रेड फाइव इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है दोस्तों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 स्कूलों में इको क्लब स्थापित करने को प्रोत्साहित करती है ताकि छात्रों में किन गतिविधियों को बढ़ावा दिया जा सके? सामुदायिक सेवा परियोजनाएं, प्राकृतिक संरक्षण पहल, पर्यावरण जागृति जागरूकता अभियान। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो करेक्ट आंसर होगा that is option D is the correct answer, इस सारे के ही सारे। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है the Shalini Rai committee report mention new in education policy twenty twenty focus improving education तो विच मैग्नेटाइज। इस क्वेश्चन का आंसर मैंने बहुत कोशिश की बट इस टाइप का टर्म मेरे को शालिनी राय कमेटी का कहीं मिला नहीं। ठीक है, तो इसको मेरे हिसाब से इसको मैं क्रॉस कर देता हूँ, बट फिर भी आपको लगता है तो आप देख लेना एक बार इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 है आपके सामने, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 suggest setting up what national digital platform to access to educational resources. ठीक है, डिजिटल प्लेटफॉर्म, नेशनल डिजिटल वो कौन सा, वो ने, क्या है नेशनल डिजिटल प्लेटफॉर्म जो एजुकेशनल रिसोर्स को एक्सेस करता है 2020 के अंदर। तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शंस हैं, बट ये ऑप्शंस आपके मेरे को क्लियर तरीके से हुआ नहीं, बट मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर बता दे रहा हूँ क्योंकि जो ऑप्शन दे रखे हैं वो मेरे को मिले नहीं कहीं पर। बट एन ई टी एफ होता है एक इसमें, ठीक है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर एक आपका एन ई टी एफ है, यानी कि नेशनल एजुकेशनल टेक्नोलॉजी फोरम। ठीक है, नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम, इसके अंदर जो होता है ना दोस्तों वो क्या है कि एजुकेशनल रिसोर्सेज को एक्सेस किया जाता है। तो एन ई टी एफ आप ध्यान रखना, ठीक है, एन ई टी एफ। और इससे संबंधित ऑप्शन से रिलेटेड अगर आपको कुछ मिलता है तो बिल्कुल शेयर करें कमेंट में, बट इसके, इससे रिलेटेड आप एन ई टी एफ याद रखना, ठीक है, एन ई टी एफ अगर ऐसा क्वेश्चन कुछ आता है जिसमें आपसे नेशनल डिजिटल, डिजिटल प्लेटफॉर्म को एक्सेस करने के लिए पूछा जाए तो नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम, ठीक है, नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 अगेन क्या कह रहा है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में पारंपरिक रिपोर्ट को कोडों को तीस, तीन सौ साठ डिग्री समग्र मूल्यांकन पर, अ, मूल्यांकन पर ध्यान केंद्रित करते हुए किस शब्द से बदलने का प्रस्ताव किया है। तो इस क्वेश्चन नंबर 17 का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों that is option A is the correct answer, Pragati portfolio के साथ बदलने का प्रस्ताव किया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 आपसे कह रहा है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ग्रेड 12 के अंत में बोर्ड परीक्षाओं को किस प्रमुख क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करते हुए एक नई मूल्यांकन प्रणाली के साथ बदलने का प्रस्ताव करती है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is option D is the correct answer, सभी के ऊपर दोस्तों। ठीक है, विषय विशिष्ट ज्ञान और कौशल, मूलभूत दक्षता और महत्वपूर्ण सोच, योग्यता और उच्च शिक्षा के लिए प्रिपरेशन या तैयारी, इन सभी पर ये फोकस करती है या प्रस्ताव करती है। क्वेश्चन नंबर अगेन 18 आपसे कह रहा है, which initiative in new education policy 2020 aims to integrate artificial intelligence यानी कि AI into various aspects of education. ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को उद्देश्य बनाकर एजुकेशन में कैसे अलग अलग तरीके से काम करे तो उसका क्या होगा, इसका आर्टिफिशियल एआई का यूज़ न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर कैसे कर रहे हैं उससे रिलेटेड है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का इसका क्या होगा correct answer, that is option C. तो यहाँ पर परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स के लिए, पीजीआई के लिए हम यहाँ पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी में एआई का यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 आपसे कह रहा है, शिक्षा के अंतर्राष्ट्रीयकरण को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 विदेशी विश्वविद्यालयों को भारत में कब तक परिसर स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित करती है। तो क्वेश्चन नंबर 19 इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? वैसे एक मिला नहीं मेरे को, बट जहाँ तक थोड़ा बहुत मैंने पढ़ा, पढ़ने के बाद न्यू एजुकेशन पॉलिसी को मेरे को लगा कि इसका आंसर 2035 होना चाहिए। ठीक है, आप बताइएगा कमेंट में क्या होना चाहिए। इसका आंसर सी होना चाहिए, दो हज़ार टू थाउजेंड थर्टी फाइव तक स्थापित करने का प्रोत्साहित करती है अकॉर्डिंग टू मी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, new education policy 2020 recommends phasing out the no detention policy until which grade. तो नो डिटेंशन पॉलिसी जो थी दोस्तों वो ग्रेड 8 तक के लिए है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा that is option B is the correct answer, grade B. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 आपसे कह रहा है, the three principles mentioned in new education policy 2020 as fundamental to education in India. और वो तीन प्रिंसिपल्स कौन से मेंशन किए गए हैं जो फंडामेंटल एजुकेशन इंडिया में दे रहे हैं, तो उसके लिए क्या है इसका सही आंसर दोस्तों? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is equity, quality and affordability. हमारी शिक्षा कैसी होनी चाहिए, इक्विटी होनी चाहिए, क्वालिटी होनी चाहिए उसमें और अफोर्ड अफोर्डेबल होनी चाहिए वो। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 20 आपसे अगेन कह रहा है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो है 2020 से 2030 तक के शिक्षा के लिए सार्वजनिक वित्त पोषण को जीडीपी के किस प्रतिशत तक बढ़ाने का प्रस्ताव करती है? तो ये कितना प्रतिशत तक बढ़ाने का प्रस्ताव करती है दोस्तों? Option B is the correct answer, that is six percent. Okay, next question आपसे क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है, which term is used in NEP 2020 to represent vocational education integrated into the school curriculum. ठीक है, तो स्कूल करिकुलम के अंदर वोकेशनल इंटीग्रेटेड को रिप्रेजेंट करने के लिए कौन सा वर्ड यहाँ पर यूज़ किया जाता है दोस्तों? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is option D is the correct answer, industry academia partnerships, A I A P. ठीक है, आई ए पी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला पार्ट है हमारा दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन आपको 100% देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, एक दो क्वेश्चन आपके सामने आएंगे। ठीक है, करंट पे भी आ सकता है और इस पार्ट में तो आएगा ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which year did the first Khelo India youth games take place. किस जो पहला खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ वो कब हुआ दोस्तों?
जल्दी से बताएंगे कमेंट में आंसर। <clears throat> पहला खेलो इंडिया यूथ गेम कब हुआ? तो वो हुआ आपका 2018 में। Option B is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है who organise, who organises the Khelo India Youth Games. तो खेलो इंडिया यूथ गेम को कौन ऑर्गेनाइज करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन पुट अप हो सकता है आपके सामने। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल option A is the correct answer, Ministry of Youth Affairs and Sports. ठीक है, बहुत ही आसान इंग्लिश है, आराम से आप हिंदी इंग्लिश के चक्कर में मत पड़ो, बहुत ईजी लैंग्वेज है। What is the age range for athletes participating in the Khelo India Youth Games? ठीक है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर एथलीट्स के लिए उम्र सीमा क्या रखी गई है, खिलाड़ियों के लिए उम्र सीमा क्या रखी गई, मिनिमम और मैक्सिमम। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का इसमें जो करेक्ट आंसर होगा that is option B is the correct answer, fourteen to twenty years. ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा, चौदह से बीस साल की रेंज रखी गई है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है how many sports are currently included in the Khelo India Youth Games. कितने स्पोर्ट्स इंक्लूड कर चुके हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर इस समय? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option B is the correct answer, total पच्चीस गेम्स हम इंक्लूड कर चुके हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे कह रहा है दोस्तों which state hosted the fifth Khelo India Youth Games two thousand twenty three, two thousand twenty twenty three. ठीक है, पहली चीज़ तो ये पांचवा दो हज़ार तेईस में पांचवा संस्करण हुआ। ठीक है, प्लस किसने उसको होस्ट किया? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र। ओके, तो फिफ्थ होस्टेड जो था इंडिया में वो शहर कौन सा था? महाराष्ट्र था। ठीक है, दो हज़ार तेईस में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या कह रहा है दोस्तों, what is the annual financial assistance provided to talented athlete under the Khelo India scheme. Khelo India scheme के अंतर्गत कितने लाख रुपए की धनराशि दी जाती है दोस्तों प्रोत्साहन के लिए? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल option B is the correct answer, ten lakh rupees. ठीक है, दस लाख रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है question number seven, what is the main objective of Khelo India Youth Games. Khelo India Youth Games का मेन उद्देश्य, मेन ऑब्जेक्टिव क्या है दोस्तों? ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल option B, to identify the nurture young sporting talent. ठीक है, यंग स्पोर्टिंग टैलेंट को आइडेंटिफाई, खोजने के लिए ही India youth games, Khelo India Youth Games का मेन ऑब्जेक्टिव होता है यहाँ पर। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर एट आपसे कह रहा है दोस्तों, what is the name of the official mascot of the Khelo India Youth Games. तो खेलो इंडिया यूथ गेम का ऑफिशियल मस्कट क्या है दोस्तों? तो वो है आपका question number eight, tiger, sorry चीता। ठीक है, ये आपका ऑफिशियल मस्कट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है which state has won the most medals in the Khelo India Youth Games so far. तो हरियाणा, महाराष्ट्र, केरला और पंजाब, इन चारों ऑप्शन को अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा अगर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग जाएंगे तो इन चारों ऑप्शंस में से सबसे ज़्यादा मेडल्स अगर जीते हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर तो वो जीते हैं दोस्तों हरियाणा ने। ठीक है, हरियाणा। ओके, अगला क्वेश्चन की बात करें, अगला क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन नंबर टेन आपसे, How is the Khelo India, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, how is the Khelo India Youth Games contributing to the development of sports infrastructure of India. तो भारत के अंदर स्पोर्ट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए खेलो इंडिया यूथ गेम्स कैसे कंट्रीब्यूट कर रहा है दोस्तों? ऑप्शंस आपके सामने, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका करेक्ट आंसर क्वेश्चन नंबर टेन का। बिल्कुल इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका option A is the correct answer, by upgrading existing sports facilities. ठीक है, बाई एग्जिस्टिंग स्पोर्ट्स अपग्रेड करना, स्पोर्ट्स जो अभी स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ एग्जिस्ट कर रही हैं पहले से हैं उनको अपग्रेड करना, ये Khelo India Youth Games contribute कर रही है भारत के अंदर स्पोर्ट्स के इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन आपसे कह रहा है किस शहर ने खेलो इंडिया विंटर गेम्स की मेज़बानी की है? खेलो इंडिया विंटर गेम्स की मेज़बानी किसने की है दोस्तों? तो ग्यारहवें क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए गुलमर्ग। ठीक है, गुलमर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे कह रहा है खेलो इंडिया योजना के तहत किन खेलों को हाई प्रायोरिटी स्पोर्ट्स के रूप में वर्गीकृत किया गया है? जिनको अच्छी ज़्यादा प्रायोरिटी दी जा रही है उन खेलों को कैसे रखा गया है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option A athletics, archery and wrestling. ठीक है, एथलेटिक्स, आर्चरी एंड रेसलिंग, यानी कि एथलेटिक्स, तीरंदाजी और कुश्ती। Option A is the correct answer. Next question आपसे कह रहा है दोस्तों question number thirteen, Khelo India academy का उद्देश्य क्या है? खेलो इंडिया एकेडमी है उसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? तो ऑप्शन आपके सामने है, तेरहवें क्वेश्चन का क्या होगा सही जवाब? बिल्कुल ऑप्शन ए, युवा एथलीटों को उच्च स्तरीय प्रशिक्षण प्रदान करना ही खेलो इंडिया एकेडमी का उद्देश्य है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, खेलो इंडिया खेल राधे नामक ऐप का उपयोग किसके लिए किया जाता है? जो खेलो इंडिया खेल का एक राधे नामक ऐप है उसका उपयोग किसके लिए किया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने है दोस्तों, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर होगा that is option A is the correct answer. एथलीटों का पंजीकरण और प्रमाणीकरण के लिए राधे ऐप का यूज़ किया जाता है यहाँ पर दोस्तों। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी आपसे कह रहा है, तो पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का आयोजन कब शुरू हुआ? तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम पूछा है दोस्तों यहाँ, ठीक है। तो खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का जो आयोजन था या पहला संस्करण था वो कब शुरू हुआ? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का करेक्ट आंसर क्या होगा? जो इसका आयोजन स्टार्ट, जैसे वैसे तो इसका आंसर होना चाहिए टू थाउजेंड एंड ट्वेंटी, ठीक है, बट यहाँ ऑप्शन में दिया नहीं है तो इसके हिसाब से दो हज़ार उन्नीस दिया, बट दो हज़ार बीस में स्टार्ट हुआ था I think, ठीक है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी का आयोजन बताइएगा आप कमेंट करके, जिसको भी पता होगा इसका आंसर। मेरे अकॉर्डिंग टू थाउजेंड ट्वेंटी होना चाहिए, यहाँ पर दो हज़ार उन्नीस दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, Khelo India Paralympic Games का पहला संस्करण कब आयोजित किया गया था दोस्तों? खेलो इंडिया पैरालंपिक्स गेम्स का जो पहला संस्करण था वो दोस्तों स्टार्ट हुआ था आपका 2022 के अंदर, ठीक है। Option A is the correct answer. Important question है ये। Now question number 17 आपसे कह रहा है दोस्तों, खेलो इंडिया महिला स्पोर्ट्स लीग क्या है? ऑप्शंस आपके सामने है। तो खेलो इंडिया महिला स्पोर्ट्स लीग क्या है दोस्तों? तो वो है भारत के महिला खेल संघों के लिए वित्तीय सहायता का कार्यक्रम है ये एक प्रकार से, ठीक है। Option A is the correct answer हो जाएगा यहाँ पर 17 का। क्वेश्चन नंबर, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 आपसे कह रहा है ग्रामीण खेल महाकुंभ का खेलो इंडिया युवा खेलों से क्या संबंध है? ग्रामीण खेल महाकुंभ का खेलो इंडिया युवा खेल से या यूथ गेम से क्या संबंध है दोस्तों? तो इसका संबंध है option A is the correct answer, ग्रामीण खेल महाकुंभ का आयोजन खेलो इंडिया योजना के तहत ही किया जाता है, ठीक है, यही इसका संबंध है। अगला क्वेश्चन नंबर 19 है आपके सामने, किन देशों ने अब तक खेलो इंडिया खेलों में भाग लिया है? कौन कौन से देशों ने भाग लिया है जल्दी से बताएंगे। क्या होगा सही जवाब? बिल्कुल ऑप्शन ए होगा, केवल भारतीय एथलीट ही भाग ले सकते हैं इस गेम के अंदर, बाहर का कोई एनरोल नहीं करता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 है, खेलो इंडिया किस तरह से भारत के खेल भविष्य को आकार दे रहा है दोस्तों? तो किस तरह से भारत के खेल भविष्य को आकार दे रहा है? प्रतिभाशाली युवाओं को विश्व स्तरीय एथलीटों में बदलकर, ठीक है। Option A is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 21, तो इक्कीसवां क्वेश्चन आपसे कह रहा है आर्चरी डोमिनेशन से रिलेटेड कोई जरूरत नहीं। Which state consistently dominates archery in the Khelo India Youth Games? ठीक है, वो कौन सा स्टेट है जो आर्चरी को डोमिनेट्स कर रहा है, उसको बढ़ावा दे रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर आर्चरी यानी तीरंदाजी, तो कौन सा स्टेट है वो? क्वेश्चन नंबर 21 का बिल्कुल ऑप्शन बी झारखंड, ठीक है, आर्चरी को बढ़ावा दे रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है which young boxer from Haryana won a gold medal in the 2023 edition of the Khelo India Youth Games? ठीक है, बॉक्सिंग के अंदर वो कौन सा युवा है जिसने गोल्ड मेडल जीता 2023 के यूथ, अ, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में? तो कौन था, क्या नाम था उसका? हरियाणा का है वो बंदा, नाम क्या है उसका? क्वेश्चन नंबर 22 साहिल, ठीक है, हरियाणा का बंदा है, साहिल नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 आपसे कह रहा है गटका गेन्स क्राउन, ठीक है, which traditional Indian sports gained popularity after being included in the Khelo India Youth Games? इन चारों में से वो कौन सा गेम है जिसने खेलो इंडिया यूथ गेम्स में शामिल होने के बाद काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी पाई? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन सी गटका। आपने देखा होगा सरदारों को, सिखों को, जो इन ग्रुप में ये अलग अलग एक्टिविटीज़ करते हैं, घुमाते रहते हैं चक्कर की तरह, तलवारबाजियाँ और भी कलाकारियाँ दिखाते, तो ये काफ़ी पॉपुलर हुआ था, ठीक है, गटका बोलते हैं इसको। अगला टॉपिक है हमारा दोस्तों फिट इंडिया मूवमेंट। यहाँ से भी कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं अपने पेपर के अंदर दोस्तों, ठीक है। तो फिट इंडिया मूवमेंट के कुछ क्वेश्चंस मैं लाया हूँ आपके सामने। जैसे कि पहला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, फिट इंडिया आंदोलन का शुभारंभ किसने किया था? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पॉइंट बन सकता है आपको। तो फिट इंडिया आंदोलन का शुभारंभ किसने किया था? बिल्कुल हमारे प्यारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है फिट इंडिया आंदोलन का शुभंकर क्या है दोस्तों? तो इसका शुभंकर भी है आपकी चीता की तस्वीर, ऑप्शन ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड, इनमें से कौन सी गतिविधियां फिट इंडिया आंदोलन का हिस्सा नहीं है? योग, दौड़ना, क्रिकेट या फिर शतरंज। तो इनमें से जो फिट इंडिया आंदोलन का हिस्सा नहीं है वो है आपका शतरंज, ठीक है। बाकी योग, दौड़ना, क्रिकेट ये आपका फिट इंडिया आंदोलन का हिस्सा है। शतरंज खेलते हुए व्यक्ति की तस्वीर होगी, ठीक है, छोड़िए इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है फिट इंडिया आंदोलन की प्रमुख उपलब्धियों में से क्या एक क्या है? फिट इंडिया आंदोलन की जो उपलब्धियां उसमें से इन चारों में से एक क्या है दोस्तों? खेलों में भागीदारी में वृद्धि, नए खेल अवसंरचना अवसंरचना का विकास, फिटनेस चुनौती और कार्यक्रमों का परिचय, या उपरोक्त सभी के सभी। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर बिल्कुल ऑप्शन डी होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे कह रहा है दोस्तों, तकनीक फिट इंडिया आंदोलन में कैसे योगदान दे सकती है? टेक्नोलॉजी फिट इंडिया के अंदर कैसे योगदान दे सकती है? तो वो जो योगदान दे सकती है दोस्तों, फिटनेस ट्रैकिंग ऐप विकसित करके, ठीक है, फिटनेस ट्रैकिंग ऐप विकसित करके। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कह रहा है आप फिट इंडिया आंदोलन में कैसे योगदान दे सकते हैं? तो कैसे योगदान दे सकते हैं? क्वेश्चन नंबर सिक्स, बिल्कुल ऑप्शंस के हिसाब से चारों के तीनों के तीनों ही होंगे। फिट इंडिया कार्यक्रम में भाग लेकर मित्रों परिवार की फिटनेस को बढ़ावा देना, स्वस्थ जीवन शैलियों की आदतों को चुनना, ऐसा करके आप फिट फिट इंडिया आंदोलन में योगदान दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे कह रहा है दोस्तों, सातवां क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, किस राज्य को 2023 में सबसे फिट पंचायत का खिताब दिया गया? तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे फिट पंचायत का खिताब जो दिया गया दोस्तों वो तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु राज्य की पंचायत थी जिसको फिट सबसे फिट पंचायत का खिताब दिया गया, ठीक है। ये थे हमारे फिट इंडिया मूवमेंट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस जहाँ से आने की संभावना है। एक क्वेश्चन आना होगा तो आएगा यहाँ से। अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, टॉपिक है दोस्तों आपका experiential activity based pedagogy. Pedagogy से आपको काफ़ी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, हालांकि ये आपके सोच के ऊपर निर्भर करेगा, बट क्वेश्चंस कैसे आएंगे मैं सिर्फ वो आइडिया दे सकता हूँ आपको, ठीक है, यहाँ पर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है अनुभवजन्य सीखने की गतिविधियों का मुख्य फोकस क्या है, ठीक है। अनुभवजन्य यानी कि <clears throat> experience करके सीखने की जो गतिविधियाँ होती है उसका मुख्य फोकस क्या होता है। चारों ऑप्शन आपके सामने दोस्तों, तो इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग क्या होगा सही जवाब, इसका जो करेक्ट आंसर होगा रट कर याद करने और ओ sorry question number B first का अनुभवजन्य गतिविधियों का मुख्य फोकस क्या होगा, तो that is हाथों से जुड़ा सक्रिय रहने का अनुभव।
हम्म, हाथों से जुड़ाव और सक्रिय सीखने का अनुभव, निष्क्रिय सुनना और व्याख्यान आधारित निर्देश, स्वतंत्र शोध और व्यक्तित्व अध्ययन। तो क्वेश्चन नंबर वन, रट कर याद करना और सैद्धांतिक ज्ञान, इसका जो होगा दोस्तों ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है, हाथों से जुड़ाव और सक्रिय सीखने के जो अनुभव होंगे वो आपका, इसका जो फोकस होता है ना, अनुभवजन्य सीखने की गतिविधियों का फोकस होगा वो इस पर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से अनुभवजन्य गतिविधियों का एक लाभ क्या नहीं है। एक्सपीरियंस करके जो गतिविधियां होती है, एक्सपीरियंस की जो गतिविधियां होती हैं उसका कौन सा फ़ायदा नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर क्या होगा? ज्ञान का प्र, प्रतिधारण और व्यवहारिक अनुप्रयोग के माध्यम से। ठीक है, बाकी आपका छात्रों की प्रेरणा से जुड़ाव में वृद्धि होती है, आलोचनात्मक सोच और समस्या समाधान कौशल का विकास भी होता है और सहयोग संचार के कौशल में सुधार होता है। बट जो नहीं है पूछा है वो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण विधि अनुभवजन्य सीखने का सबसे अच्छा उदाहरण है। ठीक है, एक्सपीरियंस लेके वो कौन सी विधि है जो सबसे बेस्ट सीखने का एक अच्छा उदाहरण हो सकती है यहाँ पर। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा that is option B, एक सिमुलेशन जहाँ छात्र ऐतिहासिक हस्तियों का रोल प्ले करते हैं। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा तीसरे का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर है आपके सामने, कक्षा में अनुभवजन्य गतिविधियों को लागू करने में एक चुनौती क्या आती है दोस्तों? तो क्या चुनौती आती है? वो चुनौती आती है आपकी सारी की सारी। ठीक है, नए तरीकों का विरोध हो जाता है सीखने के, संसाधनों की सीमाएं जैसे सामग्री और स्थान, हाँ, सीखने के परिणामों को मापने में कठिनाई हो जाती है, सारे के सारे ही आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव आपसे कह रहा है दोस्तों, शिक्षक अनुभवजन्य सीखने में प्रभावी मूल्यांकन कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं? एक प्रभावी मूल्यांकन एक्सपीरियंस के लिए शिक्षक कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं एक्सपीरियंस लर्निंग के लिए? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो करेक्ट आंसर होगा, एक सेकेंड, हम्म, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो करेक्ट आंसर होगा that is option B is the correct answer, गतिविधियों के दौरान छात्रों की भागीदारी और प्रदर्शन का निरीक्षण करके। ठीक है, ऐसे कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन आपसे कह रहा है, बीच के क्वेश्चन गए तो मतलब वो किसी काम के नहीं रहे होंगे, उतने इंपॉर्टेंट नहीं थे इसलिए हटा दिए मैंने। निम्नलिखित में से कौन सी मूल्यांकन उपकरण अनुभवजन्य गतिविधियों के माध्यम से विकसित महत्वपूर्ण सोच कौशल को प्रभावी ढंग से माप सकता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका option B is the correct answer, आरोबिक केंद्रित मूल्यांकन, आरोबिक अरबिक अरबिक आरोबिक केंद्र मूल्यांकन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिक्षक अनुभवजन्य गतिविधियाँ, गतिविधि डिजाइन करते समय संसाधन सीमाओं को कैसे संबोधित कर सकता है? तो अनुभवजन्य गतिविधियों को डिज़ाइन करते वक्त एक टीचर कैसे सम, कैसे समय संसाधन सीमाओं को संबोधित कर सकता है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? That is option B होगा इसका सही। वैकल्पिक सामग्री और गतिविधि को अनुकूलित करके वह उसको संबोधित कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे कह रहा है, अनुभवजन्य गतिविधि के दौरान छात्र किस समूह में काम करने में कठिनाई, छात्र किसी समूह में काम करने में कठिनाई क्यों कर सकते हैं या क्यों अनुभव कर सकते हैं? तो करेक्ट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का? ऑप्शन ए, उनके पास प्रभावी ढंग से सहयोग करने के कौशल की कमी होगी, इस वजह से वो कठिनाई का सामना कर सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपके सामने, एक शिक्षक अनुभवजन्य गतिविधि के बाद प्रभावी प्रतिबिंब कैसे सुनिश्चित कर सकता है? तो एक्सपीरियंस लर्निंग के बाद एक प्रभावी प्रतिबिंब को सुनिश्चित कैसे कर सकता है एक टीचर? तो वो सुनिश्चित कैसे कर सकता है दोस्तों? वो कर सकता है छात्रों से चुनौतियों, सफलताओं और प्रेरणाओं के बारे में खुले अंत वाले प्रश्न पूछ करके। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, कौन सा विषय क्षेत्र के, कौन सा विषय क्षेत्र अनुभव जन सीखने के लिए सबसे उपयुक्त है? एक्सपीरियंस लर्निंग सीखने के लिए सबसे बढ़िया सब्जेक्ट इनमें से कौन सा होगा दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर होगा that is इतिहास और सामाजिक अध्ययन। ठीक है, इतिहास और सामाजिक अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आपसे कह रहा है, which of the following types of case studies would be most appropriate for teaching ethical decision making in business management. तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? That is option A, a case study analysing a successful marketing campaign. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपसे कह रहा है, how can a teacher differentiate instruction during a case study analysis to cater to diverse learning styles. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा दोस्तों option B is the provide various resources like visual charts and written materials. Okay, now next question is question number eighteen is what is the potential pitfall to avoid when using case studies in the classroom. तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा that is option B, presenting the case study as the definitive answer to a real world problem. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 आपसे कह रहा है how can a teacher ensure students stay engage during a case study analysis analysis session. Question number 19 का करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option D is the correct answer, sorry option B is the correct answer, pose thought provoking questions and encourage interactive decisions. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें का लास्ट क्वेश्चन है आपका, what is benefit of using case studies as a cumuli cumi culminating culminating activity in a unit. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, they allow students to synthesize and apply learn knowledge in a real world. ठीक है, रियल वर्ल्ड कॉन्टेक्स्ट को लर्न करने के लिए। अगला टॉपिक है हमारा दोस्तों टीचिंग एप्टीट्यूड। यहाँ से भी क्वेश्चंस आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। ठीक है, दस क्वेश्चन इसमें मैंने डाले हैं आपके लिए, तो देखते हैं इन दस क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है। ये आपके थिंकिंग पावर के ऊपर क्वेश्चन जाएंगे सारे के सारे। ठीक है, तो सोच करके इन क्वेश्चंस को ही हम अक्सर गलत करके आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या कह रहा है, एक प्रभावी शिक्षक को सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या होता है? विषय का अनुसरण ज्ञान, कठिन अनुशासन बनाए रखना, रचनात्मक शिक्षण विधियों का उपयोग या छात्रों की व्यक्तिगत ज़रूरतों के प्रति संवेदनशील होना। अब लग तो रहे हैं सारे के सारे, तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर क्वेश्चन नंबर वन का? Option D is the correct answer, छात्रों की व्यक्तिगत ज़रूरतों के प्रति संवेदनशील होना एक प्रभावी शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण होता है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, कक्षा में सक्रिय सहभागिता को प्रोत्साहित करने का सबसे अच्छा तरीका क्या होता है दोस्तों? लगातार व्याख्यान देना, छात्रों से बंद प्रश्न पूछना, समूह कार्यों और चर्चा को शामिल करना, कठिन नियम बनाना और उनका कड़ाई से पालन करवाना। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल option C is the correct answer, समूह कार्यों और चर्चा को शामिल करना। अगला क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे कह रहा है, पढ़ने की कठिनाइयों वाले छात्रों की सहायता के लिए एक शिक्षक क्या कर सकता है? तो क्या कर सकता है? उनकी कमियों को अनदेखा कर सकता है, अतिरिक्त होमवर्क दे सकता है, या विभिन्न रणनीतियों और सहायक सामग्री का उपयोग कर सकता है, या फिर उनकी तुलना अन्य छात्रों से कर सकता है। बिल्कुल correct answer is option C, विभिन्न रणनीतियों और सहायक सामग्री का उपयोग करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है, छात्रों की प्रेरणा बढ़ाने के लिए क्या किया जा सकता है? छात्रों की मोटिवेशन को ग्रो करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल ऑप्शन बी, सीखने के लक्ष्यों को स्पष्ट और प्राप्त करने योग्य बना सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है आपके सामने, कक्षा प्रबंधन में प्रभावी होने के लिए शिक्षक को क्या ध्यान रखना चाहिए? तो क्या ध्यान रखना चाहिए, क्या होगा सही जवाब इसका ऑप्शन आपके सामने है, बिल्कुल स्पष्ट नियम और अपेक्षाएं निर्धारित करना चाहिए। Option C is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कह रहा है, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है? ठीक है, तो मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होगा, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएंगे।
बिल्कुल कमजोरियों को पहचानने और सुधार के लिए फीडबैक देना ही मूल्यांकन का उद्देश्य होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे कह रहा है, विभिन्न सीखने की शैलियों को समायोजित करने के लिए शिक्षक क्या-क्या कर सकता है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से बताएंगे। बिल्कुल ऑप्शन सी, विजुअल, श्रवण और गतिज गतिविधियों का मिश्रण करके वो क्या कर सकता है, इन शैलियों को समायोजित कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण विधि अनुभवजन्य सीखने का सबसे अच्छा उदाहरण होता है? ठीक है, एक्सपीरियंस लर्निंग का सबसे बेहतरीन उदाहरण कौन सी शिक्षण विधि का होता है? क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल एक प्रयोग करना और छात्रों को अवलोकन और डेटा एकत्र करने के लिए कहना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है दोस्तों, अनुभवजन्य सीखने के लाभों में से एक क्या है? एक्सपीरियंस लर्निंग के फ़ायदों में से इनमें से एक क्या है? चारों में से एक है जो बेनिफिट है एक्सपीरियंस लर्निंग का, तो क्या होगा? ऑप्शन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन डी, यह सभी तीन लाभ प्रदान करता है, यानी कि ये छात्रों को सैद्धांतिक ज्ञान और व्यवहारिक अनुप्रयोगों से जोड़ने में मदद करता है, छात्रों की प्रेरणा और जुड़ाव में वृद्धि भी करता है, छात्रों की रचनात्मक और समस्या समाधान कौशलों को विकसित करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन आपसे क्या कह रहा है दोस्तों, एक second, yes, question number ten आपसे क्या कह रहा है दोस्तों, अनुभवजन्य सीखने अनुभवजन्य सीखने की चुनौतियों में से एक क्या है? यह समय लेने वाला हो सकता है, यह <clears throat> संसाधन गहन हो सकता है, या छात्रों के लिए चुनौतीपूर्ण हो सकता है, या ये सभी चुनौतियां हो सकती हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का होगा बिल्कुल ये सभी चुनौतियां हो सकती हैं, ठीक है। तो अगले टॉपिक पे चलते हैं। अगला टॉपिक हमारा नॉलेज ऑफ आईसीटी, कंप्यूटर के आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे दस क्वेश्चन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं दोस्तों। तो ठीक है, वीडियो को स्किप मत करिएगा, बहुत ही बेहतरीन रिवीजन हो रहा है आपका, एकदम माइंड मेकअप हो जाएगा इस सीरीज़ को देखने के बाद कि जो आपने पढ़ा है बिल्कुल वही चीज़ आने वाली है, इसलिए डिस्ट्रैक्ट होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन कह रहा है आपसे, और इंग्लिश में ही रहेंगे क्वेश्चन, आसान लैंग्वेज में है, परेशान नहीं होना है। What does ICT stand for, ICT का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर क्या होने वाला है दोस्तों? तो इसका करेक्ट आंसर होगा information and communication technology, option C is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है question number two, which of the following is not a component of ICT. इन चारों में से आईसीटी का, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का जो कंपोनेंट है वो कौन सा नहीं है? हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, पेपर या फिर डाटा। तो इसका क्या होगा? ऑप्शन सी पेपर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड आपसे कह रहा है the internet is an example of. Internet किसका एग्जाम्पल है? हार्डवेयर का, सॉफ्टवेयर का, नेटवर्क का या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम का। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर क्या होगा? बिल्कुल option C is the correct answer. Internet क्या है? नेटवर्क का एग्जाम्पल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर आपसे क्या कह रहा है, what does H T T P stand for? H T T P का फुल फॉर्म पूछा है, कई बार पूछा जा चुका है। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है एच टी टी पी का फुल फॉर्म। ऑप्शन सी होगा चौथे का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपसे कह रहा है which device is not considered a personal computer. Personal computer में कौन सा डिवाइस कंसीडर नहीं होता है? डेस्कटॉप, लैपटॉप, स्मार्टफोन या फिर टैबलेट कंप्यूटर। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या होगा? That is option C, smartphone आपका पर्सनल कंप्यूटर में कंसीडर्ड नहीं होता, बल्कि आपका डेस्कटॉप, लैपटॉप और टैबलेट कंप्यूटर ये आपके पर्सनल कंप्यूटर में कंसीडर्ड किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कह रहा है दोस्तों, what is the main function of a search engine. Search engine का मेन फंक्शन क्या होता है दोस्तों? Create document, send email, find information on the internet और स्टोर डाटा। तो सर्च इंजन का क्या होता है? बिल्कुल option C is the correct answer, find information on the internet. Question number seven आपसे कह रहा है what is the difference between RAM and ROM. RAM और रोम के बीच में डिफरेंस क्या होता है दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option B is the correct answer, RAM is a temporary memory और ROM is a permanent memory. ध्यान रखिएगा, इन दोनों के फुल फॉर्म भी याद करके जाइएगा, रैम रोम, ठीक है। रोम का फुल फॉर्म होता है रीड ओनली मेमोरी, अब रैम का आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट आपसे कह रहा है what is phishing. Phishing क्या है? अब कंप्यूटर आईसीटी के अंदर एक फिशिंग एक टर्म है, उसका मतलब क्या होता है? Type of phishing game, an online scam to steal personal information, a type of computer virus और a method for transferring file. तो फिशिंग का मतलब यहाँ पर क्या होगा दोस्तों? क्वेश्चन नंबर एट का option B is the correct answer, an online scam to steal personal information. ये एक ऑनलाइन स्कैम है जो आपकी पर्सनल डेटा को चुरा सकता है, स्टील कर सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है दोस्तों, which software is most commonly used for word processing. Word processing में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला, कॉमनली यूज़ किया जाने वाला सॉफ्टवेयर इनमें से कौन सा? फोटोशॉप, वेल्सी मीडिया, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और गूगल क्रोम। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल option C is the correct answer, that is Microsoft Word. अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कह रहा है what is the purpose of cloud computing. अब क्लाउड कंप्यूटिंग का पर्पस क्या होता है दोस्तों? तो क्या होगा इसका सही जवाब? Option B is the correct answer, access data and applications over the internet. यानी कि इंटरनेट के बाद जो आपका डाटा को एक्सेस करना एप्लीकेशंस में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आईसीटी से ही रिलेटेड है, ठीक है, पार्ट में था ये, पार्ट टू हो गया हमारा। पार्ट टू का सी आई सी टी का पार्ट टू का पहला क्वेश्चन कर रहा है, what is the full form of U S B. U S B का फुल फॉर्म क्या होगा दोस्तों, जल्दी से बताएंगे क्या होगा सही जवाब इसका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्या होगा correct answer? Unified serial bus, ठीक है, क्या होगा क्वेश्चन नंबर पार्ट टू वन का, ठीक है, unified serial bus USB. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर टू आपसे कह रहा है which file format is commonly used for images. अब कॉम इमेजेस के लिए कॉमनली कौन सी फाइल यूज़ करते हैं? Dot text, dot doc, doc M P three और डॉक जे पी जे। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर थर्ड सेकंड का क्या होगा? बिल्कुल option D is the correct answer. Next question number third आपसे कह रहा है what is the difference between Bluetooth and WiFi. अब ब्लूटूथ और वाईफाई के बीच में डिफरेंस क्या होगा दोस्तों? ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्या होगा सही जवाब? बिल्कुल option C is the correct answer. Bluetooth is for audio and WiFi is for internet. Okay, next question आपसे कह रहा है question number four, what is the function of firewall. अब फायरवॉल का फंक्शन क्या होता है इन चारों में से? ऑप्शन आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? Which one is the correct answer? बिल्कुल option C, protects a computer from unauthorised access. ठीक है, फायरवॉल जो होती है वो अनऑथराइज्ड एक्सेस कंप्यूटर में ना हो उसके लिए प्रोटेक्ट करती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपसे कह रहा है what does M B P S stand for. M B P S का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? ऑप्शंस आपके सामने। पांचवे का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एम बी पी एस का फुल फॉर्म क्या होगा? क्या होगा सही जवाब? बिल्कुल option C is the correct answer, mega bits per second. ठीक है, mega bits per second, bits होगा, ध्यान रखना, mega bits per per second M B P S का फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कह रहा है what is the most common type of artificial intelligence. ठीक है, एआई का मोस्ट कॉमन टाइप क्या है, प्रकार क्या है? स्ट्रॉन्ग एआई या फिर artificial narrow intelligence, artificial general intelligence या फिर सुपर इंटेलिजेंस। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों? बिल्कुल option D is the correct answer, that is super intelligence. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे कह रहा है what is blockchain. Blockchain, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, क्वेश्चन नंबर सिक्स का मैंने क्या बताया? डी बताया, इधर फिफ्थ का क्या बताया था? सी ना, ठीक है, सिक्स का मैंने डी बता दिया, मुझे लगा ना गड़बड़ बता दिया, कोई बात नहीं, फिर से देख लेते हैं। What is the most common type of artificial intelligence. तो यही का मोस्ट कॉमन जो टाइप होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी। ठीक है, artificial narrow intelligence, A N I बोलते हैं उसको। ठीक है, ए एन आई, ठीक है, आर्टिफिशियल नैरो इंटेलिजेंस होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे कह रहा है what is blockchain. Blockchain क्या है दोस्तों? ठीक है, टाइप ऑफ केबल है, social media platform, a decentralised digital ledger या फिर ए क्लाउड स्टोरेज सर्विस। तो ब्लॉकचेन है क्या एक्चुअल में? ब्लॉकचेन है आपका ए डिसेंट्रलाइज्ड डिजिटल लेजर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट आपसे कह रहा है what is the biggest challenge facing cyber security today. Cyber security आज की डेट में कौन सा सबसे बड़ा चैलेंज फेस कर रही है, परेशानी फेस कर रही है? Hardware limitation, software bugs, human error या high cost of security, high cost of security solutions. तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर क्या होगा? ह्यूमन एरर। ठीक है, जो साइबर सिक्योरिटी सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रही वो ह्यूमन एरर ही होगा इसका। ठीक है, नाइन एट का सी होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है what is the ethical concern surrounding facial recognition technology. ठीक है, फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी में सबसे एथिकल कौन सी चीज़ हो सकती है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या होगा? बोथ ए एंड बी। ठीक है, एक्यूरेसी इश्यूज और प्राइवेसी वायलेशन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन आपसे कह रहा है what is the impact of ICT on education. ICT का एजुकेशन पे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है दोस्तों? ऑप्शंस आपके सामने हैं, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? बिल्कुल option B is the correct answer, improved access to resource and personalised learning. ठीक है, अब इसी आईसीटी के तीसरे पार्ट पे चलिए, उसको शायद मैं छूट गया, कोई बात नहीं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा Khelo India University Games. छूटा नहीं, छूटा नहीं है, ठीक है, दो ही पार्ट थे आईसीटी के। अब आ जाते हैं, हमारा लास्ट टॉपिक है Khelo India University गेम्स से भी कुछ क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पे Khelo India University Games के। तो क्या कह रहा है, when were the first Khelo India University Games K I U G held. पहले खेलो इंडिया विश्वविद्यालय खेल कब आयोजित किए गए थे? तो अभी मैंने जैसा कि आपको बताया था क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन 2020। मुझे लगा था कि 2020 होगा, वहाँ पर 19 दिया हुआ था। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू आपसे क्या कह रहा है, in which state were the in inaugural K I U G hosted, यानी कि उद्घाटन किस राज्य में आयोजित किए गए थे। के आई यू जी का जो उद्घाटन हुआ था, जो पहला इवेंट हुआ था, वो कहाँ पर आयोजित हुआ था? प्लेस का नाम पूछा तो प्लेस का नाम क्या होगा यहाँ पर? क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ऑप्शन ए ओडिशा में। ठीक है, option A is the correct answer, Odisha. Next question number third आपसे कह रहा है दोस्तों, how many universities participate in Khelo India University Games. तो Khelo India Universities गेम्स के अंदर कितनी यूनिवर्सिटीज़ पार्टिसिपेट करती हैं? ऑल इंडिया यूनिवर्सिटीज, जितनी भी भारत की सभी यूनिवर्सिटी करती हैं, सौ से अधिक, दो सौ से अधिक या फिर तीन सौ से अधिक। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर हो जाएगा option C is the correct answer, दो सौ से अधिक यूनिवर्सिटीज़ पार्टिसिपेट करती हैं, ओवर टू हंड्रेड यूनिवर्सिटीज़। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर आपसे कह रहा है which sports are currently included in Khelo India University Game programme. Khelo India University programme में वर्तमान में कौन से खेल शामिल हैं दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C is the correct answer, a wide range of Olympic and non Olympic sports. ठीक है, ओलंपिक और गैर ओलंपिक खेलों की विस्तृत श्रृंखला शामिल की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपसे कह रहा है what is the primary objective of Khelo India University Game. Khelo India University Game का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? ऑप्शंस आपके सामने, जल्दी से बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल option C is the correct answer, to identify the nurture young sporting talent. ठीक है, युवा खेल प्रतिभाओं की पहचान और पोषण करना ही खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम का प्राथमिक उद्देश्य है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे कह रहा है in which year did the Khelo India University Games introduce fencing as a competition sports. Khelo India University Games ने किस वर्ष तलवारबाजी को एक प्रतियोगिता खेल के रूप में पेश किया? तो किस वर्ष पेश किया? क्या किस वर्ष जल्दी से बताएंगे, 2018, 2020 या 2022? अभी इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, अभी तक यह शुरू ही नहीं किया गया है दोस्तों। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे कह रहा है which university won the inaugural men's basketball championship 2018। उद्घाटन 2018 में उद्घाटन पुरुष बास्केटबॉल चैंपियनशिप किस विद्यालय ने जीती थी? पहली जो बास्केटबॉल चैंपियनशिप हुई थी वो किस विद्यालय ने, विश्वविद्यालय ने जीती थी 2018 में? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल ऑप्शन सी, मद्रास विश्वविद्यालय ने। ठीक है, Madras, university of Madras. Next question number eight आपसे कह रहा है which Indian state has hosted the Khelo India University Games most number of times. सबसे ज़्यादा बार किस राज्य ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेज़बानी की थी या की है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? बिल्कुल option A is the correct answer, that is Odisha. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है which university holds the record for most medals won in a single Khelo India University Games. किस विश्वविद्यालय के पास एक भी संस्करण खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के संस्करण में जीते गए अधिकांश पदक का रिकॉर्ड है? मतलब सबसे ज़्यादा मेडल्स जीतने का रिकॉर्ड किसका है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के अंदर? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B is the correct answer, that is Punjab विश्वविद्यालय, यानी कि Punjab university. Okay, next question number ten कह रहा है name a notable Indian athlete who emerged from the Khelo India University Game platform and represented India internationally. एक प्रसिद्ध भारतीय एथलीट का नाम बताएं जो के आई यू जी प्लेटफॉर्म से उभरे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का प्रतिनिधित्व किया। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन ए दुती चंद, जो कि एथलेटिक्स से संबंधित हैं। ठीक है, दुती चंद याद रखिएगा। तो ये थे हमारे दोस्तों फर्स्ट पेपर से संबंधित, जिसमें हमने आज क्लियर किया दोस्तों आपकी new education policy, Khelo India, fit India और सिमिलर जो भी प्रोग्राम थे, ठीक है, एक्सपीरियंटल एक्टिविटी बेस्ड पेडागॉजी और केस स्टडी बेस्ड भी हमने क्लियर करी, ठीक है। टीचिंग एप्टीट्यूड हमने देखा कैसे क्वेश्चंस आएंगे, आईसीटी के क्वेश्चंस बहुत अच्छे दिए मैंने, इसमें से इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और जनरल अवेयरनेस की अगर मैं बात करूँ ना तो उसको मैं दे नहीं पाया, बट मैं आपसे उस पर डिस्कस करना चाहूँगा। जनरल अवेयरनेस ना एजुकेशनल से रिलेटेड, यानी हमारे शिक्षण से शैक्षिक व्यवस्था से रिलेटेड जितनी भी पॉइंट्स होंगे 2023 के अंदर जो भी कोई योजना स्कीम आई होगी ना, उनको अच्छे से आप रख लेना। पाँच से छः क्वेश्चन आपको एजुकेशन से संबंधित मिलेंगे दोस्तों। करंट अफेयर, जनरल अवेयरनेस वाला जो दस नंबर का आएगा ना, उसमें पाँच क्वेश्चन एटलीस्ट आपको एजुकेशन फील्ड से मिलेंगे। <clears throat> तो 2023 के अंदर जो एजुकेशन फील्ड के अंदर जो भी चीज़ें हुई होंगी, जो घटनाएं घटित हुई होंगी, या कोई स्कीम या कोई पॉलिसी, कोई चीज़, कोई नया रूल रेगुलेशन आया होगा, तो उसको ज़रूर मेंशन करके जाइएगा दोस्तों, ठीक है। और आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो एक वीडियो पे एक प्यारा सा लाइक और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें, और साथ ही कमेंट में बताएं कि आपका सेंटर किस डिस्ट्रिक्ट में गया है दोस्तों, ठीक है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में आपका सेंटर है। जो भी दोस्त मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ अपना नाम कमेंट में टाइप करके अपने होम डिस्ट्रिक्ट का नाम ज़रूर बताएं कि आप किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, ठीक है, और आपका सेंटर कहाँ पर गया है दोस्तों, ठीक है। तो best of luck all of you, और आशा करता हूँ आप सभी का पेपर बहुत अच्छा जाएगा और सभी का सिलेक्शन हो जाएगा, डोंट वरी, ठीक है, टेंशन नहीं लेने का, बढ़िया से एग्जाम देने का। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम, physical education जिंदाबाद। Again best of luck all of you dear, bye bye.